नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 2023 के अंदर अगर आप 4 किलोवाट तक का सिस्टम लगाना चाहते हैं देन आपका कितना खर्चा आ सकता है। चाहे आप 4 किलोवाट के पैनल लगाएं या फिर कंप्लीट फ्रेश न्यू सिस्टम लगाएं, कितना आपको पे करना पड़ सकता है, यही इस वीडियो में बताया जाएगा। लेकिन यहाँ पर काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती है। अगर आप सीधे किसी से पूछते हैं कि 4 किलोवाट का सोलर सिस्टम हमें चाहिए या हमारे घर का लोड ये है, कितना बड़ा सिस्टम हमें चाहिए, तो वो आपको बता देता है कि 4 किलोवाट का सिस्टम आप लगा लीजिए। देन क्या आपके लिए वो फ़ायदेमंद रहने वाला है या नहीं, ये डिपेंड करेगा आपके यूनिट कंजप्शन के ऊपर। यानी कि आप लोड तो लगभग 4 किलोवाट का चला देते हैं, लेकिन आपकी जो यूनिट कंजप्शन है वो ज़्यादा रहती है। मान लीजिए आप लगभग एक दिन के अंदर 25 यूनिट कंज्यूम कर लेते हैं, देन आप 4 किलोवाट का सिस्टम नहीं लगा सकते हैं। वहां पर आपको जरूरत पड़ेगी 5 किलोवाट के सिस्टम की। ऐसे में आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। पहले आपको अपना लोड देखना है कि कितना आपको लोड चलाना है। यानी कि अगर आपको लगभग 3 से 3.5 किलोवाट तक का लोड चलाना है, देन आप 4 किलोवाट का इन्वर्टर का चुनाव करें। अब बात करते हैं यूनिट कंजप्शन की। अब आप देखें कि आपकी डेली की यूनिट कंजप्शन कितनी है। अगर आप एक दिन के अंदर 20 यूनिट कंज्यूम करते हैं देन आप 4 किलोवाट के पैनल लगाएं। अगर आप 25 यूनिट कंज्यूम करते हैं देन आप 5 किलोवाट का सिस्टम लगाएं। तो यहाँ पर काफ़ी लोग होंगे जिनका जो डेली का कंजप्शन है वो 4 किलोवाट लोड के अंदर ही यहाँ पर 30 से 35 यूनिट भी चला जाता है, क्योंकि अगर आप कंटिन्यूसली 4 किलोवाट का लोड चला रहे हैं और 10 घंटे तक भी चला देते हैं देन आपका खर्चा हो जाता है 40 यूनिट। तो ऐसे में अब आपको एक्स्ट्रा पैनल की जरूरत पड़ेगी। हालांकि आपकी जो लोड कैपेसिटी है वो तो उतनी ही है, लेकिन पैनल आपको एक्स्ट्रा लगाने पड़ते हैं। तो उसका सोल्यूशन ये होता है कि आप फिर एक्सटर्नल सोलर चार्ज कंट्रोलर लगाकर अपना काम चला सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले लगा रखा था, आपने काफ़ी मेरी वीडियोज़ के अंदर देखा होगा। तो यहाँ पर चलिए बात करते हैं पहले Solar Panel की ही, क्योंकि Solar Panel के अंदर ही आपको कई टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर अगर आप पॉली पैनल के साथ में जाते हैं देन आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये पे करने पड़ते हैं 4 किलोवाट पैनल के ही। और अगर आप जाते हैं मोनोपर्क हाफ कट टेक्नोलॉजी के अंदर, वहाँ पर आपको एक लाख चालीस हज़ार रुपये पे करने पड़ते हैं 4 किलोवाट के पैनल के। और अगर आप जाते हैं बाईफेशियल की तरफ देन आपको एक लाख साठ हज़ार रुपये पे करने पड़ते हैं 4 किलोवाट के पैनल के। लेकिन यहाँ पर जो बाईफेशियल है वो कम स्पेस के अंदर आपको 4 किलोवाट की पावर देगा, और जो पॉली पैनल है वो आपको ज़्यादा स्पेस के अंदर ही 4 किलोवाट की पावर देगा। तो अगर आपके पास में स्पेस की कोई दिक्कत नहीं है तभी आप पॉली पैनल की तरफ जा सकते, अदरवाइज आप मोनोपर्क या बाईफेशियल टेक्नोलॉजी की तरफ जाएं। तो यहाँ पर अगर आपके पास में पहले ही पुराना इन्वर्टर बैटरी सिस्टम है देन आपको एक कंट्रोलर की आवश्यकता पड़ने वाली है, जिसकी मदद से आप 4 किलोवाट के पैनल अपने 4 बैटरी के ऊपर लगा सकते हैं। इसके लिए आपको लेना चाहिए नियॉन 80 एलवी मॉडल, जिसकी मदद से 4 बैटरी पर आप 4 किलोवाट के पैनल लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आप नियॉन एचवी मॉडल लेते हैं तो 4 बैटरी के ऊपर ही आप 4500 वोट तक के भी पैनल लगा पाएंगे, जिससे कि आप डेली की 2 यूनिट एक्स्ट्रा जनरेट कर पाएंगे, यानी कि महीने की लगभग 60 यूनिट एक्स्ट्रा आप बना पाएंगे अगर आप 4500 वोट के पैनल लगा देते हैं तो। तो यहाँ पर अगर आप पैनल और कंट्रोलर लेते हैं और इसके साथ में आपका जो एक्स्ट्रा खर्चा आएगा वो आएगा लगभग तीस हज़ार रुपये। तो ऐसे में आपका ओवरऑल जो खर्चा होगा वो एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये के अराउंड होने वाला है। यानी कि अगर आपका बजट एक लाख पैंसठ हज़ार है तब आप चार किलो वोट के पैनल अपने पुराने सिस्टम के ऊपर लगा सकते हैं और ये है कम से कम कीमत। अगर आप ऐसे ही बढ़ा देते हैं अपनी कीमत, ऐसे ही टेक्नोलॉजी को अगर आप चेंज करते हैं मोनो परक हाफ कट के अंदर, देन आपको बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। और अगर आप जाते हैं बाईफेशियल की तरफ, देन आपको चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। यानी कि दो लाख रुपये में आप बाईफेशियल टेक्नोलॉजी को अपने घर के अंदर लगा सकते हैं। तो अगर आपका इतना बजट नहीं है देन आप पोली पैनल ले सकते हैं, नियॉन एटी एल वी या एस वी, जो मॉडल आपको अच्छा लगता है वो ले सकते हैं और चार किलो वोट का सिस्टम अपने इन्वर्टर बैटरी पर लगा सकते हैं। अब बात करते हैं जिसको फ्रेश न्यू सिस्टम लेना है। तो फ्रेश न्यू सिस्टम लेना है तो आपको लेना पड़ेगा फाइव के वी ए का इन्वर्टर, जो कि चार बैटरी के साथ में आता है, जिसके ऊपर आप पाँच किलो वोट के पैनल लगा सकते हैं, चार किलो वोट तक का लोड चला सकते हैं। तो आप पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर लेते हैं तो आपको चालीस हज़ार रुपये में बड़े ही आराम से मिल जाएगा। एमपीपीटी आपको मिलता है पचास हज़ार रुपये के अराउंड। बजट अच्छा है तो एमपीपीटी लीजिए, बजट कम है देन आप पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी वाला ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि आप एमपीपीटी ही लीजिए, क्योंकि एमपीपीटी लॉन्ग टर्म के अंदर आपको काफ़ी बेनिफिट देने वाला है। तो यहाँ पर एक ही बार आपकी दस हज़ार लगी, लेकिन उसका फायदा आपको जिंदगी भर होने वाला है। तो दस हज़ार एक्स्ट्रा आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बैटरी की जो कॉस्ट है वो साठ हज़ार रुपये हो जाएगी, क्योंकि डेढ़ सौ एच की चार बैटरी आपको इतने ही रुपये में मिलने वाली है। पैनल का जो खर्चा है वो आपका एक लाख बीस हज़ार रुपये हो जाएगा पोली पैनल का। अगर आप जाते हैं बाईफेशियल मोनोपर्क हाफ कट की तरफ, देन आप लगा सकते हैं कि आपका खर्चा एक लाख साठ हज़ार रुपये तक भी जा सकता है और एक्स्ट्रा आपका जो खर्चा होने वाला वो होगा तीस हज़ार रुपये। तो ऐसे में ओवरऑल जो आपका खर्चा आएगा वो ढाई लाख रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पर ये सिस्टम उनके लिए है जिसको ज़्यादा बैकअप की आवश्यकता नहीं है, नॉर्मल अपने घर का लोड चलाना है और दिल्ली की जो पावर कंजप्शन है वो बीस यूनिट के अराउंड है और इन फ्यूचर वो ज़्यादा यूज़ करता है तो पैनल भी इसके ऊपर बढ़ा सकता है। लेकिन अगर आपको चाहिए ज़्यादा बैकअप, यानी कि रात के समय में आपका ज़्यादा यूज होता है, देन आप फाइव के वी ए और आठ बैटरी वाला मॉडल ले सकते हैं, जिसके अंदर आपकी जो कॉस्ट रहेगी वो साठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा हो जाएगी और आपका जो ओवरऑल बजट है वो तीन लाख दस हज़ार रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका बजट अब तीन लाख दस हज़ार रुपये होना चाहिए अगर आपको बैकअप ज़्यादा चाहिए, और अगर आपका अगर आपको बैकअप ज़्यादा नहीं चाहिए देन आप ढाई लाख रुपए में लगा सकते हैं। और आपको बजट की कोई दिक्कत नहीं है और अगर आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चाहिए देन आप जा सकते हैं ट्रांसफार्मर लेस टेक्नोलॉजी की तरफ, जो कि आपको मिलेगी सेलक्रोनिक के अंदर। और यहाँ पर इनके पास में थ्री पॉइंट सिक्स किलो वोट का इन्वर्टर आता है, जो कि दो बैटरी को सपोर्ट करता है, यानी कि दो बैटरी के ऊपर आप 3.6 किलो वोट तक का लोड चला सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं रिकमेंड करता हूँ तीन किलो वोट के लिए, लेकिन पैनल आप चार किलो वोट के लगा सकते हैं, यानी कि दो बैटरी पर भी आप चार किलो वोट का सोलर सिस्टम तैयार कर सकते हैं। ये उसके लिए बिल्कुल बेस्ट रहता है जिसको सिर्फ दिन के समय में लोड चलाना है, यानी कि रात को बैकअप की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसे में आप चार किलो वोट के पैनल लगाकर अपना दिन में लोड चला सकते हैं और यहाँ पर बैटरी की आपकी कॉस्ट भी कम हो जाती है, लगभग तीस हज़ार रुपये आपके बैटरी के बच जाएंगे। लेकिन जो इन्वर्टर की कॉस्ट है वो यहाँ पर ज़्यादा है, क्योंकि ये जो इन्वर्टर है वो ट्रांसफार्मर लेस टेक्नोलॉजी का है, काफ़ी फीचर इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये जो इन्वर्टर है वो आपको मिलेगा लगभग साठ हज़ार रुपये में। तो यहाँ पर इन्वर्टर बैटरी का आपका कॉस्ट होगा नब्बे हज़ार रुपये और वहाँ पर आपका इन्वर्टर बैटरी का जो कॉस्ट था वो था एक लाख दस हज़ार रुपये। लेकिन वहाँ पर आपको बैकअप भी ज़्यादा मिलता। लेकिन यहाँ पर अगर आपको बैकअप की जरूरत नहीं है तो आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इन्वर्टर लेकर अपना दो बैटरी से काम चला सकते हैं, क्योंकि इन फ्यूचर अगर आपको बैटरी चेंज करनी है तो सिर्फ दो ही बैटरी चेंज करनी पड़ेगी। अगर आप चार बैटरी वाला लेते हैं तो आपको फिर चार बैटरियाँ चेंज करनी पड़ती है। तो उम्मीद है आपको पता चल गया होगा कि अगर आप पुराने सिस्टम के ऊपर चार किलो वोट के पैनल लगाते हैं तो आपका खर्चा एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये के अंदर आता है, और अगर आप नया सिस्टम लेते हैं देन आपको ढाई से तीन लाख तक का खर्चा करना पड़ सकता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।